तो दोस्तों फाइनली एक्सिस बैंक ने अपना ज़ीरो बैलेंस अकाउंट लॉन्च कर दिया और भाई ये लॉन्च अभी दो महीने पहले हुआ जस्ट। मैं थोड़ी बहुत रिसर्च कर रहा था, लेकिन भाई देखो मैं इसको फिर से इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आज से सात से आठ महीने पहले एक्सिस बैंक ने अपना एक अकाउंट लॉन्च किया था जो कि था एक्सिस बैंक का सहज सेविंग अकाउंट। ये वाला अकाउंट हमारा ऑनलाइन ओपन नहीं होता था। इस वाले अकाउंट के अंदर हमको पांच सौ रुपए की इनिशियल फंडिंग करनी पड़ती थी और उसके बाद जाके ये वाला अकाउंट हमारा जीरो बैलेंस होता था। और उसके बाद दूसरा अकाउंट आता है हमारे पास एक्सिस बैंक का इन्फिनिटी सेविंग अकाउंट। अब देखो भाई जो ये वाला अकाउंट था ना, ये कुछ नए मॉडल पे बेस्ड था। इस अकाउंट के अंदर आपको डेबिट कार्ड, चेकबुक, पासबुक और यहां तक कि ऑनलाइन फंड ट्रांसफर की जितनी भी लिमिट होती है वो सारी आपको फ्री मिलती थी। बस एक शर्त थी, इस अकाउंट के लिए आपको एक सब्सक्रिप्शन फी पे करनी पड़ती थी। फी पे करने के बाद ही आप इस अकाउंट का पूरी तरह से यूज कर सकते थे और वो फीस हमारी 200 से लेकर 300 के आसपास मंथली हुआ करती थी और उसके बाद आपको एक एनुअल प्लान भी मिलता था। लेकिन भाई देखो बहुत से लोग इस अकाउंट को ओपन नहीं कर पाए क्योंकि भाई ये बड़े लेवल का अकाउंट था। ये वाला अकाउंट वही लोग ओपन कर सकते थे जिनको की बहुत ज्यादा प्रीमियम सर्विस चाहिए थी जीरो बैलेंस के नाम पे। अब यहाँ पे हमारे पास तीसरा अकाउंट आता है जो कि अभी एक्सिस बैंक ने लॉन्च किया है जस्ट एक आध महीने पहले, एक्सिस बैंक का अमेज सेविंग अकाउंट। इस अकाउंट के अंदर भी आपको पासबुक, डेबिट कार्ड और यहां तक कि इसके जितने भी फीचर हैं वो सारे हमको फ्री देखने को मिलते हैं। अब भाई एक बार हम इसकी टर्म एंड कंडीशन भी देख लेते हैं कि भाई ऐसी कौन सी कंडीशन है जिसके बाद ये वाला अकाउंट एक्सिस बैंक फ्री दे रहा है। क्योंकि भाई आपको पता है एक्सिस बैंक है ये फैसिलिटी से ज्यादा चार्जेस फेमस होते हैं। अगर आपको चालीस रुपए के चार्ज लिए जा रहे हैं तब जाके वहां पे आपको एक्सिस बैंक बीस रुपए की सर्विस देगा। तो भाई इस अकाउंट के बारे में भी मैं आपको बता देता हूं कि आपको ये वाला अकाउंट ओपन करना भी चाहिए फिर नहीं करना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो हम एक्सिस बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं ताकि भाई कुछ भी यहाँ पे गड़बड़ हो ही ना। यहाँ पे अगर आप आओगे अपनी भी पीसी या फिर लैपटॉप के अंदर भी, यहाँ पे आपको सिंपली एक्सप्लोर प्रोडक्ट पे जाना है। उसके बाद आपको अकाउंट वाले सेक्शन के अंदर जाके यहाँ पे आपको सेविंग अकाउंट का सेक्शन मिल जाएगा, आपको इसी के अंदर आ जाना है। अब एक्सिस बैंक के पास जितने भी सेविंग अकाउंट हैं वो सारे आपके पास आ जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा सबसे पहले अमेज सेविंग अकाउंट, दूसरा easy Axis saving account, Liberty saving account, Prestige saving account, priority saving account और बरगुंडी सेविंग अकाउंट। अब ये जितने भी सेविंग अकाउंट है ये सारे हमारे ऑनलाइन ओपन हो जाते हैं। ध्यान रखना अगर आप इसका लोड मोर पे करते हो ना तो यहाँ पे आपके पास संपन्न सेविंग अकाउंट और यही रहा हमारा सहज सेविंग अकाउंट। अब देखो सहज सेविंग अकाउंट के अंदर दिक्कत ये थी ना, आपको यहाँ पे पांच सौ रुपए इनिशियल फंडिंग करने पड़ते थे, लेकिन ये वाला अकाउंट आपका ऑफलाइन जाके ओपन होता था। और भाई लिटरली बता रहा हूं इस वाले अकाउंट के अंदर बहुत ही ज्यादा लिमिटेशंस हुआ करती थी। तो भाई इसीलिए हमारे पास आता है एक्सिस बैंक का अमेज सेविंग अकाउंट। अगर मैं इसके एक्सप्लोर मोर पे क्लिक करता हूं ना तो भाई अब अमेज सेविंग अकाउंट के जितने भी बेनिफिट हैं एक बार मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं। यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले तो भाई आपको वेलकम बेनिफिट ही यहाँ पे आपको फाइव ट्रिपल नाइन का मिल जाएगा, यानी कि छह हजार रुपए में आपको Amazon Prime, Book My Show, Swiggy Dine Out, Swiggy One और ऊबर के आपको डिस्काउंट वगैरह देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो अगर आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हो ना तब जाके आपको यहाँ पे सारी चीजें पता चलेंगी। यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले बेनिफिट आपको यहाँ पे complimentary three month Amazon Prime membership का मिल जाता है जो कि आपका छह सौ रुपए के आसपास का रहने वाला है। उसके बाद नेक्स्ट बेनिफिट आपको बुक माई शो के अंदर मिल जाता है। अगर आप यहाँ पे चार हजार रुपए का कुछ भी पैकेज बुक करते हो तो यहाँ पे आपको डिस्काउंट चार सौ रुपए का मिल जाएगा। उसके बाद कंप्लीमेंट्री स्विगी डाउनलोड भी आपको वाउचर पांच सौ रुपए का मिल जाता है। और उसके बाद यहाँ पे आपको थ्री मंथ का स्विगी वन का मेंबरशिप भी मिल जाता है जिसकी वैल्यू आपकी चार सौ रुपए की होती है।
और उसके बाद आपको यूबर में भी राइडर पैक पे पांच सौ रुपए तक का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको एज रिवॉर्ड पॉइंट भी देखने को मिल जाते हैं। लेकिन भाई देखो, मैं आपको पर्सनली बता रहा हूँ, आज तक मैंने एक्सिस बैंक के रिवॉर्ड पॉइंट का कभी मतलब यूं समझ लो कि बेनिफिट ही नहीं उठाया। और उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे डेबिट कार्ड की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो no charges on ATM withdraw. देखो भाई, जो भी दूसरे अकाउंट होते हैं ना, उनके अंदर कुछ ना कुछ लिमिटेशंस होती हैं। आपको यहाँ पे मंथली पांच ट्रांजेक्शन या फिर छह ट्रांजेक्शन मैक्सिमम से मैक्सिमम दी मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पे आपको कोई भी लिमिटेशन देखने को नहीं मिलती। और इसके साथ साथ डेबिट कार्ड के ऊपर आपको तीस प्लस बेनिफिट एक्स्ट्रा देखने को मिल जाते हैं, उसके बारे में भी हम बाद में डिस्कस कर लेंगे। और उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो आपको अपने डेबिट कार्ड के ऊपर कुछ इंश्योरेंस कवर भी देखने को मिल जाते हैं। जैसे सबसे पहला कवर आपको पर्सनल एक्सीडेंटल का मिलता है, जो कि आपका पांच लाख रुपए का रहने वाला है। उसके बाद एयर एक्सीडेंटल कवर आपको एक करोड़ का मिल जाता है। उसके बाद परचेज प्रोटेक्शन कवर आपको यहाँ पे पचास हजार का मिल जाता है। और उसके बाद हमारा loss of baggage, delay baggage, यहाँ पे आपको कवर पांच सौ यूएसडी डॉलर का मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो फाइनली हम एक्सिस बैंक के Zero Balance Account की टर्म एंड कंडीशन के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो enjoy premium banking with zero charges on all domestic transaction and no minimum balance required, यानी कि आपको एक प्रीमियम बैंकिंग भी देखने को मिलती है और आपको इस अकाउंट के अंदर एक भी पैसा मेंटेन करने की जरूरत नहीं है। लेकिन भाई देखो, इस अकाउंट को ओपन करने से पहले ये साफ साफ कह रहा है आपको यहाँ पे मिनिमम से मिनिमम पांच हजार रुपए तक की इनिशियल फंडिंग करनी पड़ेगी। अभी ना मैं आपको अकाउंट ओपन करके भी दिखा देने वाला हूं कि हमारी मिनिमम फंडिंग कितने की होती है। और उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो इस अकाउंट को रन करने के लिए हमको यहाँ पे रिकरिंग फीस एक देनी पड़ेगी, जो कि आपका कम से कम दो सौ रुपए हर महीने रहने वाला है। यानी कि भाई देखो, आप बोल सकते हो यहाँ पे भी एक सब्सक्रिप्शन फीस लगाई गई है, आपको हर साल बाईस सौ से तेईस सौ रुपए के आसपास देने पड़ेंगे। उसके बाद आप ये सारी फैसिलिटी का यूज कर सकते हो। अब देखो आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि भाई हमको आखिरकार फैसिलिटी कौन सी मिलती है, तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हो no charges on non maintenance of balance, यानी कि अगर आप अपने अकाउंट के अंदर एक भी पैसा मेंटेन करके नहीं रखते तो भी आपसे एक पैसे का चार्ज नहीं लिया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे फ्री में डेबिट कार्ड इश्यू करके दे दिया जाता है, चाहे आपका फिजिकल होता है चाहे आपका वर्चुअल होता है। उसके बाद no charges on ATM withdraw at any bank ATM, यानी कि आप किसी भी बैंक के एटीएम से कितना भी विड्रॉ करो आपको एक पैसा भी चार्ज देने की जरूरत नहीं है। उसके बाद नो चार्जेस और आईएमपीएस एनईएफटी। देखो भाई बहुत से अकाउंट होते हैं जिनमें कि आपको आईएमपीएस की सर्विस पे चार्जेस देने पड़ते हैं, लेकिन यहाँ पे कोई भी चार्जेस नहीं है। उसके बाद no charges on DD, no charges on cash deposit and withdraw above limit, अगर आप लिमिट भी क्रॉस कर जाते हो तो भी आपको कोई चार्ज नहीं देने पड़ेंगे। उसके बाद no charges on chequebook issuance and other domestic banking service transaction, यानी कि आपको चेकबुक, पासबुक, यहाँ पे डेबिट कार्ड और यहाँ पे जितनी भी ट्रांजेक्शन होती है सारी आपको फ्री देखने को मिल जाती हैं। देखो भाई हम ये कह सकते हैं जो इससे पहला वाला अकाउंट आया था ना उसी का एक अपग्रेडेड वर्जन है ये। तो भाई देखो मैं तो यहाँ पे यही कहूंगा अगर आप प्रीमियम सर्विस यूज करना चाहते हो ना तो आपके लिए चौबीस सौ रुपए कुछ भी नहीं है। ध्यान रखना यहाँ पे आप चौबीस सौ रुपए मत देखना, प्रीमियम सर्विस भी देखना। अगर आप सर्विस देख रहे हो तो भाई यहाँ पे चार्जेस मत देखना, एक चीज देखना सिर्फ। अब देखो भाई हमारे पास सवाल ये आता है कि भाई मान के चलते हैं हमको अगर एक्सिस बैंक के अंदर ही अपना सेविंग अकाउंट चाहिए तो भाई हमको ओपन कौन सा करना चाहिए जिसमें कि चार्जेस बिल्कुल जीरो हो। तो भाई देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, आप चाहो तो यहाँ पे अपना सहज सेविंग अकाउंट भी ओपन कर सकते हो। यहाँ पे भी बहुत सारे फीचर हैं जो कि इसमें डिसेबल हैं, लेकिन भाई देखो अगर आप काम चलाना चाहते हो तो चला सकते हो।
वरना अगर आप अपने अकाउंट के अंदर अगर पैसे मेंटेन कर सकते हो ना तो यहाँ पे मैं आपको एक ही सलाह दूंगा कि आप अपना easy Axis saving account open करवा लेना। इसके अंदर आपको मिनिमम पांच हजार और मैक्सिमम आपको यहाँ पे बारह हजार रुपए मेंटेन करके रखने पड़ेंगे, लेकिन आपका एक्सिस बैंक के अंदर एक सेविंग अकाउंट ओपन हो जाएगा। और उसके बाद आपका लिबर्टी अकाउंट आता है, उसके बाद प्रेस्टीज अकाउंट आता है, प्योरिटी अकाउंट, बरगुंडी अकाउंट, ये जितने भी अकाउंट बढ़ते जा रहे हैं ना, इनके अंदर जो इनिशियल फंडिंग और यहाँ पे एवरेज बैलेंस है वो भी बढ़ता जाएगा। तो भाई देखो, साफ सीधी सिंपल भाषा में ये है, अगर आपको zero balance account Axis bank में ओपन करना है बिना कोई चार्ज दिए, तो भाई आपको यहाँ पे सहज सेविंग अकाउंट ओपन करना पड़ेगा। अगर आप चार्ज ना देके, जो कि आपका ऑफलाइन ओपन होगा, अगर आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो भाई आपको चार्जेस पे करने पड़ेंगे हर महीने या फिर हर साल। अगर आप चार्जेस पे नहीं करना चाहते तो भाई आप अपना इजी एक्सिस अकाउंट ओपन करवा सकते हो। बस साफ सीधी यही बात आना था मैंने आपको। अगर मैं आपको इसके अल्टरनेटिव के बारे में बताऊं तो भाई देखो, यहाँ पे आपको कोटक महिंद्रा बैंक, एयू बैंक का Zero Balance Account और यहाँ पे आपको इंडसइंड बैंक का Zero Balance Account देखने को मिल जाता है, जिसके बारे में भी मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखी है। अभी दोस्तों एक बार मैं आपको अकाउंट ओपन करके भी दिखा देता हूँ कि भाई बाय एनी चांस अगर हमको ये अकाउंट ओपन ही भी करना पड़ता है तो हमको यहाँ पे कम से कम कितना चार्ज देना पड़ेगा ताकि हमारा ये वाला अकाउंट ओपन हो जाए। तो दोस्तों सब अब इस पेज पे आप देख सकते हो, आपको simply PAN card, Aadhaar card और अपना टेन डिजिट का मोबाइल नंबर एंटर करना है और सिंपली आपको दोनों टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके प्रोसीड कर देना है। अब उसके बाद आपके फोन नंबर पे ओटीपी आएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो, आपको कुछ अपनी पर्सनल डिटेल यहाँ पे बतानी पड़ेगी, जैसे कि आपका मैरिटल स्टेटस, उसके बाद आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, इसके बाद आपको अपना ऑक्यूपेशन टाइप भी बताना पड़ेगा, उसके बाद सोर्स ऑफ फंड बता देना है कि आपके पास पैसा आता कहां से है। मैं यहाँ पे देख सकता हूँ मेरे को एक क्रेडिट कार्ड का ऑफर चाहिए बैंक की तरफ से, इसलिए मैं अपनी एनुअल इनकम यहाँ पे पंद्रह लाख रुपए डाल रहा हूँ। तो उसके बाद आपको सिंपली येस पे टिक करके और नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पे एक रिव्यू का पेज ओपन हो जाएगा, सिंपली आपको चेक कर लेना है कि सारी डिटेल सही है या फिर नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास वीडियो केवाईसी का पेज ओपन हो चुका है। अब वीडियो केवाईसी को कंप्लीट करवाने के लिए आपको सबसे पहले अपने कैमरे की परमिशन और माइक की परमिशन को अलाउ करना पड़ेगा। तो उसके बाद आप देख सकते हो हमारे पास एक्सिस बैंक का एक एजेंट कनेक्ट हो चुका है। और भाई देखो, एजेंट आपसे ज्यादा कुछ नहीं पूछेगा, जो भी आपने डिटेल फिल करी है वो आपसे सिंपली थोड़े बहुत डिटेल पूछ सकता है। उसके बाद आपको अपना पैन कार्ड शो करना पड़ेगा, उसके बाद आपको एक पेपर पे सिग्नेचर करके दिखाना पड़ेगा और वीडियो कॉल के दौरान ही आपकी एक सेल्फी कैप्चर करी जाएगी। तो भाई इतना सब चीज होने के बाद आपकी जो वीडियो केवाईसी है वो सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगी और आपके पास भी ऐसा ही कॉन्ग्रेचुलेशन का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपके पास बहुत सारे मेथड आ जाएंगे पेमेंट करने के लिए। तो भाई मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप यूपीआई वाला मेथड चूज कर सकते हो, लेकिन भाई अभी टेम्परेरी के लिए मेरा यूपीआई मेथड काम नहीं कर रहा, तो मैं यहाँ पे नेट बैंकिंग को चूज करके प्रोसीड कर देता हूँ। नेट बैंकिंग के लिए भी आपको अपना बैंक अकाउंट चूज करना है जिसके थ्रू आप पेमेंट करना चाहते हो। उसके बाद आपको अपनी कस्टमर आईडी और पासवर्ड डाल के प्रोसीड कर देना है। अब आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा और वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करके सबमिट कर देना है। आप यहाँ पे देख सकते हो जैसे हमने ओटीपी सबमिट किया, हमारी जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो सक्सेसफुल हमारा Zero Balance Account ओपन हो चुका है। और इस अकाउंट की मेरे को सबसे खास बात यही लगती है कि मेरे को यहाँ पे ई डेबिट कार्ड की फैसिलिटी भी मिल जाती है, जिसका यूज आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन या फिर फोन पे, गूगल पे या फिर यूपीआई की कोई सी भी एप्लीकेशन इंस्टेंट रन कर सकते हो।
तो भाई सिंपली आपको प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अब इस पेज पे आपको एक चार अंक का पिन क्रिएट कर लेना है और ये पिन आपके वर्चुअल डेबिट कार्ड के लिए रहने वाला है। जब भी आप उसका ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन इस्तेमाल करोगे तब ये पिन आपसे पूछा जाएगा, तो यही पिन आपको बताना पड़ेगा। तो मेक श्योर करना कि आपका पिन थोड़ा सा स्ट्रांग होना चाहिए और आप उसको हमेशा याद रखो। पिन क्रिएट करने के बाद आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा और इस पेज पे आपके अकाउंट की जितनी भी डिटेल है वो सारे रहने वाली है, जैसे कि आपका account number, IFSC code, customer ID वगैरह जितनी भी चीजें हैं आपको सारी इसी पेज पे मिल जाएंगी।